उड़ने वाले सांप उड़ने के लिए खास तरीके से हिलते हुए हवा में तैरते हैं और हवा में अंग्रेजी भाषा के अक्षर एस का आकार बनाते हैं। इस प्रक्रिया को एंडुलेशन कहा जाता है। शोधकर्ताओं ने यह भी पता लगाया कि इन सांपों के शरीर का पीछे का हिस्सा एक तरह के ऊपर नीचे होने वाली मुड़ने की गतिविधि करता है। शरीर को फेंकने की यह गतिविधि उसे उड़ने वाला सांप बना देती है। इस कारण उन्हें ग्लाइडिंग स्नेक भी कहा जाता है। इस इस शोध अध्ययन में शामिल बायोकेमिकल इंजीनियरिंग एंड मैकेनिक्स के प्रोफेसर जैक सोचा के मुताबिक अपने शरीर को सीधा करना और लहराने वाली गतिविधि के कारण सांप हवा में तैरते दिखाई देते हैं।